ये जो हमारे अंतर मन की संकिर्णता, छिछले पन, ओचे पन और हलके पन की सोच है ये हमारे जीवन की बड़ी समस्या है इस उलजन को सुलजना ही चाहिए ये इस समस्या का निराकर्ण ना किया जाए तो जीवन अजीब सा बनकर रह जाता है और उस अजीब से जीवन का कुछ भी परिणाम नहीं निकलता कुछ भी अर्थ नहीं निकलता है ठीक उस प्रकार जिस प्रकार अन्य लोगों की संकीनता उच्छापन से भरी हुई सोच या विचारधारा या क्रियाकला हमें पसंद नहीं आता हम सबको नहीं अच्छा लगता ठेक उसी प्रकार यदि खुद की संकीन मानसिक्ता का उच्छी मानसिक्ता का हलकी और चिछली पन से भरी मानसिक्ता का हमें आभास हो जाए हमें पता चल जाए तो हमारे स्वयम के अंतर मन में आत्मग्लान प्रस्पूटित हो जाएगी और वही आत्मग्लानी हमें स्वयम को संभलने के लिए संतुलित करने के लिए समन्वित करने के लिए प्रेरित करेगी प्रोचसाहित करेगी यदि यह घटना हमारे जीवन में घट जाती है तो यह एक बड़ी क्रान्ति होगी और उस क्रान्ति के बाद का जीवन एक अदभुत जीवन हो सकता है एक सुन्दर जीवन हो सकता है एक अकलपनिय जीवन हो सकता है जो ज्यान से भरा हो और वास्तविक रूप में यदि देखा जाए तो यह संकीनता उच्छे पन की छिचले पन की सोंच हमारे अज्ञान का परिणाम है यदि इस परिणाम को ऐसे ही जीवन में लेकर आगे बढ़ा जाए तो जीवन वर्थसा हो जाएगा और यदि इसका बोध होकर आत्मगलाने की घटना हो जाए फिर हम अपने जीवन को संतुलित कर पाएं समन्वित कर पाएं संशोधित कर पाएं तो यही हमारा जीवन ग्यान से परिपून होकर सुन्दर हो जाएगा अद्भुत हो जाएगा जीवन की सार्थक्ता सिद्ध होने लगेगी और यही तो सभी ग्यान की श्रोतों का उद्देश है जो जो भी ग्यान की श्रोत हमें संतुलित होने के निर्देश दे रहे हैं वो सब यही चाहते हैं कि कैसे भी किसी भी प्रकार से हमारा जीवन संभल जाए सुधर जाए